आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने इन्हें देखा होगा। ये हमारे देश के कॉमेडियन हैं, कॉमेडी करते हैं और खासकर प्रधानमंत्री की मिमिक्री कर लेते हैं। और आप देखें उनके जैसे बोल लेते हैं और उनके ऊपर भी कॉमेडी करते रहते हैं। राहुल गांधी पर भी आपने देखा होगा कॉमेडी करते रहते हैं, अरविंद केजरीवाल पर भी कॉमेडी करते रहते हैं। अभी हाल ही में चर्चा में इसलिए है क्योंकि इन्होंने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली है। जो अरविंद केजरीवाल की पार्टी है उसे ज्वाइन कर लिया है। और आप देखिए कई बार ये अपनी कॉमेडी के कारण विवादों में भी रहे हैं। इनका संबंध राजस्थान से है और आप सभी जानते हैं कि राजस्थान क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है अभी, और जयपुर इसकी राजधानी हो गई। और यहाँ देखेंगे पाकिस्तान से इसकी सीमा लगती है, गुजरात से इसकी सीमा लगती है राज्यों में, मध्य प्रदेश से भी लगती है, उत्तर प्रदेश से, हरियाणा, पंजाब से भी इसकी सीमा लगती है। और यहाँ आप देखें तो विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। कहाँ? राजस्थान में। अगर हम लोग shyam रंगीला के बारे में बात करें, एक सामान्य जानकारी देखें तो इनका वास्तविक नाम Shyam_Sunder है। क्या है? Shyam_Sunder है। उपनाम इनका shyam रंगीला है। इनका जन्म होता है 25 अगस्त 1994 को राजस्थान के हनुमानगढ़ के पीलीबंगा शहर के ग्राम माणकथेरी में हुआ था। उनके पिता जवाहरलाल एक किसान हैं और खेती के साथ कुछ समस्याओं के कारण उन्होंने 2013 में इस गांव को छोड़ दिया था और एक नए गांव में चले गए थे। रंगीला का परिवार वर्तमान में राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के रायसिंह नगर शहर के मुकावा मुकामा वाला गांव में रहता है। वह एक हिंदू परिवार से हैं। और श्याम की अगर हम लोग पढ़ाई की बात करें तो आठवीं कक्षा तक इन्होंने अपने पैतृक गांव यानी कि माणकथेरी गांव से पूरी की। फिर सूरतगढ़ में बारहवीं तक ये पढ़े। उसके बाद उन्होंने 2012 से 2015 में जयपुर में एक एनिमेशन कोर्स किया। और श्याम का बचपन से ही कॉमेडियन बनने का सपना था, वो बने भी हैं। और आप देखिए कि काफ़ी चर्चा में रहते हैं, काफ़ी हंसाते रहते हैं लोगों को। shyam रंगीला अपने स्कूल के दिनों से ही अमिताभ से लेकर सनी देओल तक कई बड़े-बड़े अभिनेताओं की मिमिक्री, मिमिक्री करते आए हैं। और बॉलीवुड में ही नहीं बल्कि राजनेताओं की भी बहुत अच्छी मिमिक्री करते हैं, जैसे मोदी से लेकर लालू यादव तक, अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी, रामदेव तक की, रामदेव बाबा की बात हो रही है, इनकी भी मिमिक्री कर लेते हैं। स्टार प्लस पर आने वाले ग्रेट इंडियन लाफ्टर चैलेंज, जिसके सुपर जज एक्टर अक्षय कुमार हैं, वहां भी shyam रंगीला की परफॉर्मेंस को देखकर अपनी हंसी आप लोग नहीं रोक पाएंगे। काफ़ी हंसाते हैं, इसमें कोई दोहराया नहीं है।
जब Shyam Rangeela great Indian laughter challenge में अपना एक्ट करने आए थे, तब उन्होंने कहा कि वह मोदी जी की मिमिक्री एक्ट तैयार करके लाए हैं, लेकिन चैनल वालों ने उसे यह कहकर कैंसिल कर दिया था कि मोदी जी पर कोई भी एक्ट पेश नहीं होगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 2014 की पहले वाली स्थिति नहीं है कि आप लोग अगर मनमोहन पर कोई कॉमेडी कर देते थे तो आपने देखा होगा कि कुछ नहीं बिगड़ता था आपका। लेकिन आज अगर आप लोग किसी नेता पर कॉमेडी करते हैं तो आप देखते हैं कि आपके खिलाफ कई विवाद खड़े हो जाते हैं, एफआईआर तक हो जाती है। shyam रंगीला अपनी मिमिक्री के कई वीडियो YouTube पर अपलोड कर चुके हैं, लेकिन जो मोदी जी की आवाज़ में सोनम बेवफा है के नाम से जो मिमिक्री के वीडियो ने रंगीला को रातों रात हिट कर दिया था और आज भी अपनी मिमिक्री से लोगों को हंसाने का काम कर रहे हैं, तारीफें भी बटोर रहे हैं, कई इनको इनके आलोचक भी हैं, कई इनके प्रशंसक भी हैं। और विवाद की बात करें तो रंगीला ने the great Indian laughter challenge में प्रदर्शन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी की नकल करते हुए जज अक्षय कुमार से स्टैंडिंग ओवेशन प्राप्त किया। हालांकि स्टार प्लस पर कभी ये प्रसारित नहीं किया गया। और इससे पहले उन्होंने जयपुर के एक संस्थान में प्रदर्शन किया था और उन राजनेताओं की नकल की थी उन्होंने। फिर आप देखेंगे 2021 का ये मामला है। shyam रंगीला के खिलाफ पुलिस केस भी दर्ज किया गया था। मामला एक पेट्रोल पंप पर पेट्रोल पंप स्टेशन के मालिक ने दर्ज कराया था और इनकी तरफ से ये भी कहा गया कि ये सरकार के दबाव में किया गया था ऐसा, क्योंकि इन्होंने पेट्रोल डीजल के खिलाफ एक तरह से मोर्चा खोला था या पेट्रोल डीजल के बारे में ये कुछ बोल रहे थे। तो इनके बारे में यही एक सामान्य जानकारी है। अब आप देखिए कॉमेडियन से नेता बन चुके हैं। अब और इन पर आप देखिए कि लोग तंज कसेंगे, लोग कहेंगे आपने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली है, क्या आप आम आदमी पार्टी पर बोल पाएंगे, अरविंद केजरीवाल पर बोल पाएंगे कुछ? और विरोधी, अब आप सभी जानते हैं कि अगर आप किसी पार्टी में शामिल होकर अगर कॉमेडी करते हैं, कुछ करते हैं, तो आप पर पाबंदियां लगना, आप पर विवाद, उंगली उठना, विवाद खड़े होना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। चलिए, तो इनकी कहानी यही है। आगे क्या राजनीति में किस तरह से ये सफल होते हैं, क्या करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हम लोग, आप लोग कभी किसी का भविष्य थोड़ी बता पाएंगे, ठीक है। इसके लिए सबसे अच्छी बात रहती है कि कम से कम आप लोग न्यूज़ पेपर न्यूज़ पेपर फॉलो करते रहिए। आज के समय में तो आप लोग सोशल मीडिया से भी जुड़े रहते हैं, तो सबके बारे में काफ़ी जानकारी इकट्ठी करते रहते हैं।